हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज हम बात करने वाले हैं फिल्म fighter की। लेकिन वीडियो को शुरू करें उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। हम यहां हर रोज आपकी फेवरेट स्टार्स और उनकी आने वाली नई मूवी से जुड़ी नई जानकारियां लाते रहते हैं। बॉलीवुड इंडस्ट्री के सबसे मशहूर सितारों में से एक deepika padukone और hrithik roshan अपने करियर में पहली बार एक साथ स्क्रीन शेयर करते हुए दिखाई देने वाले हैं। दोनों एक्टर्स siddharth anand की फिल्म fighter में साथ काम करेंगे। इस फिल्म की घोषणा पिछले साल 2021 में hrithik roshan के जन्मदिन पर की गई थी। यह फिल्म पहले 2023 में 26 जनवरी को रिलीज होने वाली थी, लेकिन अब इसकी रिलीज डेट बदलकर 28 सितंबर 2023 कर दी गई है। इस बात की जानकारी खुद hrithik ने अपने सोशल मीडिया पर साझा की है। hrithik roshan ने अपने इंस्टाग्राम पर इस खबर की जानकारी देते हुए एक वीडियो पोस्ट किया। पोस्ट की गई वीडियो के अनुसार fighter भारत की पहली एरियल एक्शन फिल्म है। इस वीडियो के कैप्शन में hrithik ने इसकी रिलीज डेट का खुलासा किया और लिखा सितंबर 28 2023। इस फिल्म में hrithik roshan और siddharth anand तीसरी बार साथ काम कर रहे हैं। इससे पहले दोनों ने फिल्म बैंग बैंग और वॉर में साथ काम किया था। deepika padukone और hrithik roshan की fighter का शूट जून 2022 में शुरू हो चुका है। इस फिल्म में hrithik और दीपिका का एक्शन अवतार देखने को मिलेगा। इस फिल्म के लिए बहुत से एक्शन सीन्स फिल्माए भी जाएंगे और फिल्म की शूटिंग दुनिया भर के कई देशों में की जाएगी। यह फिल्म हमारी तीनों सेनाओं की वीरता, बलिदान और देशभक्ति को श्रद्धांजलि अर्पित करेगी। deepika padukone, hrithik roshan के साथ साथ इस फिल्म में बॉलीवुड के दिग्गज अभिनेता अनिल कपूर भी अहम भूमिका निभाते नजर आएंगे। तो दोस्तों, आप कितने एक्साइटेड हैं फिल्म fighter को लेकर, हमें ज़रूर बताइए कमेंट सेक्शन में। और अगर आप ऐसी ही वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आप तक जल्दी पहुंच सकें।